नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल एडिशन और मैं हूं आपके साथ दिशा बिष्ट। देश में कोरोना वायरस का प्रकोप कम होने का नाम नहीं ले रहा है। पिछले एक हफ्ते में नौ हज़ार दो सौ अठहत्तर नए मरीज सामने आए हैं, जबकि पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो दो हज़ार दो सौ तिरानवे मामले सामने आ चुके हैं, जो एक दिन में मरीजों का सबसे बड़ा आंकड़ा है। कोरोना वायरस को लेकर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर का कहना है कि अब स्थिति नियंत्रण में है, खराब समय बीत गया है। हालांकि उन्होंने लोगों को सलाह देते हुए कहा है कि जब तक ये बीमारी पूरी तरह से कंट्रोल में नहीं आ जाती है तब तक लोगों को सरकारी दिशा निर्देश का पालन करना चाहिए। जावड़ेकर ने तारीफ करते हुए कहा कि हमने अन्य कई देशों की तुलना में कोविड नाइन्टीन का मुकाबला बेहतर तरीके से किया है। हमारे यहाँ कोरोना महामारी को देखते हुए अलग अलग जोन बनाए गए हैं। सोशल डिस्टेंसिंग, दो गज दूरी जैसे नियमों का पालन करने वाले दिनों में भी करते रहना होगा, जब तक कि इसकी वैक्सीन बनकर तैयार नहीं हो जाती।
भारत में कोरोना का संक्रमण काबू में नहीं आ रहा है। कोरोना के मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। पिछले चौबीस घंटों में बाईस सौ तिरानवे नए मामले सामने आए, जो एक दिन में मरीजों का सबसे बड़ा आंकड़ा है। पूरे हफ्ते का अगर लेखा जोखा करें तो स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट में छब्बीस अप्रैल को चौदह सौ तिरसठ नए मामले सामने आए और देश भर में कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या अट्ठाईस हजार तीन सौ अस्सी हो गई। वहीं सत्ताईस अप्रैल को पंद्रह सौ चौरानवे नए मामले सामने आए और कुल मरीजों की संख्या उनतीस हजार नौ सौ चौहत्तर हुई। इसी तरह अट्ठाईस अप्रैल को अठारह सौ तेरह नए मामले सामने आए और देश भर में कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या इकतीस हजार सात सौ सत्तासी हो गई। अगले चौबीस घंटों में यानी उनतीस अप्रैल को अठारह सौ तेईस मरीज बढ़े और कुल संख्या बढ़कर तैंतीस हजार छह सौ दस हो गई। तीस अप्रैल को सत्रह सौ पचपन नए मामले सामने आए और कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या पैंतीस हजार तीन सौ पैंसठ हो गई। जबकि शनिवार दो मई की सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले चौबीस घंटे में यानी एक मई को बाईस सौ तिरानवे नए मामले सामने आए, जो एक दिन में नए मामलों का अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। यानी पिछले एक हफ्ते में नौ हजार दो सौ अठहत्तर नए मरीज सामने आए। कोरोना का सबसे ज्यादा कहर पांच राज्यों में है। इनमें महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली और राजस्थान शामिल हैं। फिलहाल कोरोना की महामारी से देश में ठीक होने वाले लोगों की संख्या भी बढ़ी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक करीब दस हजार लोग इलाज के बाद ठीक हो चुके हैं। अब तक इस महामारी से बारह सौ से ज्यादा लोगों की मौत भी हो चुकी है। महाराष्ट्र में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के रिकॉर्ड एक हजार आठ नए मामले सामने आए। इसके साथ ही महाराष्ट्र राज्य में कोविड उन्नीस संक्रमित कुल मरीजों की संख्या ग्यारह हजार पाँच सौ से ज्यादा हो चुकी है। राजधानी मुंबई में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या सबसे ज्यादा है। मुंबई में अकेले चौबीस घंटे में कोरोना के सात सौ इक्यावन नए केस सामने आए।
देश में कोरोना के बढ़ते केसों को देखते हुए सरकार ने तीसरी बार लॉकडाउन बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। चार मई से सत्रह मई तक तीसरे चरण के लॉकडाउन के लिए गृह मंत्रालय की तरफ से जारी दिशा निर्देश में देश भर को रेड, ऑरेंज और ग्रीन जोनों में बांटा गया है। दफ्तर और फैक्ट्रियों को शर्तों के साथ शुरू करने की इजाजत दी गई है। ग्रीन जोन में सबसे अधिक छूट दी गई है, जबकि ऑरेंज जोन में भी कई गतिविधियां शुरू करने की अनुमति दी गई है। वहीं रेड जोन में भी अधिकांश व्यावसायिक और निजी प्रतिष्ठानों को काम शुरू करने की अनुमति मिल गई है। हालांकि रेड जोन के कंटेनमेंट इलाके पूरी तरह सील रहेंगे। तीसरे लॉकडाउन के दौरान भी सभी रेल सेवाएं, हवाई सेवाएं और मेट्रो पहले की तरह ही बंद रहेंगी। सभी तरह के शैक्षणिक संस्थान भी बंद रहेंगे। Hotel, restaurant, cinema hall, shopping malls, sports complex, gym और दूसरे फिटनेस सेंटर की सेवाएं भी बंद रहेंगी। जहां एक ओर देश में कोरोना के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो वहीं अर्थव्यवस्था पर गहराता संकट सरकार की चुनौतियां बढ़ा रहा है। इसी को देखते हुए सरकार ने कोरोना के खिलाफ लड़ाई में कोई ढील नहीं देते हुए सिर्फ उन्हीं इलाकों में चरणबद्ध तरीके से गतिविधियों को शुरू करने का फैसला किया है, जहां पिछले कुछ दिनों में कोरोना के नए केस सामने नहीं आए हैं। हालांकि कोरोना के मरीजों की बढ़ रही संख्या पर काबू पाना भी अब जरूरी है, नहीं तो ग्रीन को ऑरेंज और ऑरेंज को रेड जोन बनने में देर नहीं लगेगी। Bureau report.
तो आपको बता दें कि देश में कोरोना वायरस का प्रकोप कम होने का नाम नहीं ले रहा है। अगर पिछले एक हफ्ते की बात करें तो नौ सौ नौ हजार दो सौ अठहत्तर नए मरीज सामने आ चुके हैं और पिछले चौबीस घंटे में ये आंकड़ा दो हजार दो सौ तिरानवे पहुंच गया है। पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो पिछले चौबीस घंटे में दो हजार से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं कोरोना के। एक दिन में मरीजों का सबसे बड़ा आंकड़ा है ये। कोरोना वायरस को लेकर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर का कहना है कि अब स्थिति नियंत्रण में है, खराब समय बीत गया है। हालांकि उन्होंने लोगों को सलाह भी दी है कि जब तक ये बीमारी पूरी तरह से कंट्रोल में नहीं आ जाती तब तक लोगों को सरकारी दिशा निर्देश का पालन करना चाहिए। जावड़ेकर ने तारीफ करते हुए कहा कि हमने कई अन्य देशों की तुलना में कोविड नाइन्टीन का मुकाबला बेहतर तरीके से किया है। हमारे यहाँ कोरोना महामारी को देखते हुए अलग अलग जोन बनाए गए हैं, ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन हमारे इधर बनाए गए हैं। सोशल डिस्टेंसिंग, दो गज की दूरी जैसे नियमों का पालन करने के लिए भी लोगों को कहा गया है। जब तक कि इसकी वैक्सीन बनकर तैयार नहीं हो जाती लोगों को यही नियमों का पालन करना है, ऐसा कहना है प्रकाश जावड़ेकर का। लेकिन अगर हम बात करें आंकड़ों की तो लगातार पिछले एक हफ्ते से आंकड़े बढ़ते ही जा रहे हैं। पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो दो हज़ार से ज्यादा जो आंकड़े बढ़े हैं वो एक दिन में सबसे ज्यादा मरीजों का आंकड़ा है। और कोरोना वायरस को लेकर इधर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर का ये कहना है कि स्थिति अब नियंत्रण में है। सवाल उठने लाजमी है कि जैसे जैसे लॉकडाउन बढ़ रहा है वैसे वैसे कोरोना के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं।
वहीं केंद्रीय मंत्री का ये कहना कि स्थिति नियंत्रण में है, खराब समय बीत गया है। हालांकि उन्होंने लोगों को सलाह भी दी है कि बीमारी पूरी तरह से जब तक कंट्रोल में नहीं आ जाती तब तक लोगों को सरकारी दिशा निर्देश का पालन करना चाहिए। और हमारे साथ हमारे मेहमान जुड़ चुके हैं, आपका परिचय करवाना चाहूंगी मैं। हमारे साथ डॉक्टर मनोज राजौरिया, सांसद बीजेपी के हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ अनुज अत्रे जी जुड़ चुके हैं, नेता कांग्रेस। सर, आपका स्वागत है। हमारे साथ अजय कौल जी, एपीएन एडिटर जुड़ चुके हैं। सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल मेरा मनोज राजौरिया जी से है। सर, लॉकडाउन की अवधि लगातार बढ़ रही है, लेकिन कोरोना के मामले जो हैं वो भी बढ़ते जा रहे हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री का ये कहना कि सब कुछ नियंत्रण में है, कैसे देखेंगे इसको?
देखिए, आप अगर अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं द्वारा विशेष तौर से डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो पूर्वानुमान थे उसकी तुलना में भारत में जो स्थिति है वो बहुत ही अच्छी नियंत्रण में है।
हम्म
मैं पेशे से डॉक्टर हूँ और ये चीज जो कम्युनिटी में जो थर्ड स्टेज में आनी थी वो बच गई भारत में, और इसका एकमात्र कारण है कि हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जो दूरदर्शी निर्णय लिया गया
हम्म
कि लॉकडाउन लागू किया जाए, उसी का परिणाम है कि आज हम सेकेंड स्टेज में, थर्ड स्टेज में नहीं पहुंचे।
जी।
और जो नए मामले आ रहे हैं ये मामले वो मामले हैं जो कि निश्चित रूप से इनका संक्रमण फैल चुका था और जांचें बहुत ही तत्परता से राज्य सरकारों के साथ में मिलकर की जा रही है और जिस अनुपात में ये नए मामले आ रहे हैं उसी अनुपात में मरीजों के ठीक होने की संख्या भी बहुत तेजी से बढ़ रही है।
हम्म जी, लेकिन सर प्रधानमंत्री ने तो चालीस दिन पहले ही लॉकडाउन लगा दिया था, पर संक्रमण के मामले जो पिछले चौबीस घंटे की अगर हम बात करें तो दो हज़ार दो सौ तिरानवे मामले यहाँ पर आ चुके हैं पिछले चौबीस घंटे में।
ये लॉकडाउन की जी निश्चित रूप से ये चीज इसकी गंभीरता दर्शाती है कि भारत जैसे सघन जो देश है जिसमें जनसंख्या का बहुत ही सघन डेंसिटी डेंसिटी बहुत ज्यादा है, उस देश में अगर लॉकडाउन नहीं लगाते तो आज दो हजार रह रहा है, इसकी संख्या बीस हजार होती।
जी जी
इसको जो बचाव किया गया है इसी के कारण ये संख्या कम है।
जी सर, आप हमारे साथ बने रहिए। मैं अनुज अत्रे जी आपके पास आना चाहूंगी। सवाल मेरा आपसे है कि कांग्रेस पार्टी हमेशा से यही कह रही है कि जो लॉकडाउन है वो एक तरीके का पॉज बटन है, जैसे ही लॉकडाउन हटा दिया जाएगा तो वापस ये कोरोना के जो केस हैं लगातार बढ़ते रहेंगे। लॉकडाउन लगा दिया है लेकिन फिर भी कोरोना के केस बढ़ रहे हैं, कहाँ खामी दिखाई दे रही है सर?
देखिए, सीधी सी बात है, पहले दिन से बोले, हमारा भारत के समय हम।
नहीं गिनाने के लिए बैठे हैं ना, ये समय राजनीति का है, क्योंकि देश में जो कोविड नाइन्टीन का एक पेंडेमिक आया है इसमें ये एक बहुत बड़ा हमारे पर आघात है। तो इस समय हम लोग बिल्कुल राजनीति से उठ करके बात करना चाहते हैं, सरकार को केवल सुझाव देना चाहते हैं। ये अलग बात है कि हमारे सुझावों को भी है ये कहीं ना कहीं सरकार में और इनके बैठे हुए नेता लोग या तो उसका परिहास करते हैं या उसको अपनी आलोचना के रूप में लेते हैं, लेकिन हम फिर भी जो है जिम्मेदार विपक्ष होने के नाते अपना जो है कंस्ट्रक्टिव सजेशन उनको देते रहेंगे। सबसे पहली बात यह है कि पहले दिन से कहा जा रहा है कि एक सौ पैंतीस करोड़ की जनसंख्या का हमारा देश जो है, आज हम किस गति से टेस्ट हो रहे हैं, आखिर क्यों नहीं हमारे टेस्टिंग जो टेस्टिंग की जो एफिशिएंसी है उसमें क्यों नहीं बढ़ोतरी हो रही है। जब तक टेस्टिंग में बढ़ोतरी नहीं होगी तब तक असली संख्या निकल करके नहीं आएगी। हम इसलिए इसको आलोचना के रूप में नहीं देखना चाहिए कि ये गंभीर समस्या है कि कितने ऐसे केसेस ऐसे इस समय हमारे देश में घूम रहे हैं जो कोरोना कैरियर हैं, जो लोगों के बीच में हैं, जिनको खुद नहीं मालूम कि वो कोरोना पेशेंट है।
जी
हम उनके ऊपर किसी भी प्रकार का जो कोरोना पेशेंट है उसके ऊपर कोई किसी की भी प्रकार का गंभीर आरोप नहीं लगाना चाहते, बल्कि ये तो खुद एक मरीज है।
जी जी
लेकिन सबसे बड़ी पहली बात यह कि देखिए टेस्ट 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 होनी चाहिए, जिसमें हम बहुत पिछड़ रहे हैं, बहुत धीमी गति से।
जी टेस्ट होने चाहिए। सर आप हमारे साथ बने रहिए। हमारे साथ प्रोफेसर अरुण कुमार जी अर्थशास्त्री जुड़ चुके हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। सवाल मेरा आपसे है सर, लॉकडाउन थ्री पॉइंट ज़ीरो शुरू हो चुका है, पिछले चालीस दिन से लॉकडाउन लगातार लागू है। जैसे ही लॉकडाउन बढ़ते जा रहे हैं कोरोना के केसेस भी लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन खामियां कहां पर हैं सर यहाँ पर कि केसेस कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं?
देखिए, हमारे यहाँ टेस्टिंग पर्याप्त मात्रा में नहीं है और आइसोलेशन करना बहुत जरूरी है। तो आइसोलेशन नहीं हो पा रहा है क्योंकि गरीबी इतनी है कि लोग बहुत ही कंजेस्टेड एरियाज में रहते हैं, स्लम्स में रहते हैं। जैसे धारवी का केस है, बाकी और जगह आप देखें तो वहाँ पे आइसोलेशन कैसे होगा जब एक कमरे में पांच लोग दस लोग रहते हैं और फिर उनको खाने पीने के लिए बाहर निकलना पड़ता है क्योंकि खाना पीना मुहैया नहीं है, और यह पलायन कर रहे हैं गांव की तरफ और बिना टेस्टिंग के लोग बहुत सारे पलायन कर गए गांव की तरफ।
जी
<clears throat> तो मेरा मानना है कि अगर लॉकडाउन को सक्सेसफुल करना है तो दो तीन चीजें बहुत जरूरी हैं। सबसे पहले कि सब लोगों को जहां है वहीं पे खाना पीना एसेंशियल आइटम मुहैया होने चाहिए। और दूसरा यह है कि टेस्टिंग पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए और फिर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग बहुत जरूरी है, जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज में और बाकी और देशों में हुआ है कि कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग बहुत जरूरी है, पर उसके लिए पता होना चाहिए किसको ये बीमारी है किसको नहीं है।
जी
अभी हम बीमारी का पता ही नहीं है क्योंकि टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए हमें पता ही नहीं कि कितने लोगों को है, कहाँ तक फैला है। तो ये एक बहुत ही अहम चीज है। और तीसरी चीज ये है कि जो हमारे गांव के इलाके हैं वहां पे तो हेल्थ फैसिलिटी और भी कमजोर है और वहां पे जो हमें कुछ आइसोलेशन के लिए जो कुछ करना चाहिए, पर्याप्त साधन मतलब होने चाहिए। तो जब तक कि हम आइसोलेट नहीं करेंगे, जब तक कि हम लोगों को चीजें मुहैया नहीं कराएंगे, तब तक ये लॉकडाउन सक्सेसफुल नहीं होगा। तो अभी लॉकडाउन करने के लिए और भी हमें काफी मेहनत करनी पड़ेगी और इसीलिए लोग कहते हैं कि दस हफ्ते तो कम से कम लॉकडाउन होना ही चाहिए।
जी
एक्सपर्ट कईयों की राय ऐसी आई है।
जी।
इसका अर्थव्यवस्था पे तो गहरा असर पड़ ही रहा है, पर वो अर्थव्यवस्था पे जो गहरा असर है उसको हम दूसरी तरह से डील कर सकते हैं। पर सबसे पहले हेल्थ की इमरजेंसी है, फिर हमारी जो इकोनॉमिक इमरजेंसी है, और बीच में हमें ऑप्टिमम ही उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा कि कैसे हेल्थ की इमरजेंसी से डील करते हुए अर्थव्यवस्था से भी डील करें।
जी। जी सर, आ, सर आप हमारे साथ बने रहिए। सवाल मेरा आपसे अजय कौल जी, आ, कोरोना की अगर हम बात करें तो अमेरिका में पचास हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। वहीं अगर आंकड़े हम भारत के देखें तो बारह बारह सौ लोगों की जान चली गई है। क्या ऐसा लगता है कि लॉकडाउन काफी महत्वपूर्ण है इसके लिए, कोरोना को कोरोना की चेन तोड़ने के लिए?
नहीं, lockdown is a must. Lockdown तो बहुत ज़रूरी था ही, मतलब जब डेस्परेट अटेम्प्ट है, मतलब ये तो जो चेन को तोड़ना है, जो कंटेंट कंटिन्यूअस है, ये एक आदमी से दूसरे या एक इंसान से दूसरे इंसान पे फैलता है, तो ये लॉकडाउन तो बहुत ज़रूरी है।
जी।
लेकिन उसके साथ अब ये जैसे सरकार को ये भी देखना है कि एक हेल्थ, जैसे हेल्थ केयर है, लोगों की जानें बचानी है, उसके साथ इकॉनमी का भी ख्याल रखना है कि इकॉनमी अब कितनी ख़राब होगी, इससे इम्पैक्ट ऑलरेडी चालीस दिन हो गए, अब और अब पंद्रह दो वीक का एक्सटेंशन हो गया, तो अब इसके साथ अब ये देखना है, डेंजर अब ये है कि मेरे ख्याल से डेंजर अब ये है कि जैसे आप अब सरकार ने छूट दी है movement of migrants and labourers and all that, all the places, जब ट्रक ट्रेन चलेंगी, बसें चलेंगी, जिसमें कंजेशन होगा, जिसमें गैदरिंग्स होंगी।
जी। ji. हम्म।
अब ये जो हम तो बोलते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग होना चाहिए, नॉर्म्स करने चाहिए, बट ये प्रैक्टिकली ऑन the ground होता नहीं है उतना।
जी।
ये तो ठीक है, थ्योरी के लिए अच्छा होता है कि बसों में चढ़ेंगे तो सोशल डिस्टेंसिंग करके चढ़ेंगे या ट्रेन में बैठेंगे सोशल डिस्टेंसिंग, बट हमारे मतलब इन कंट्री में ऐसा सिस्टम नहीं होता ऑन the ground. तो अब ये देखना है कि जब ये सब ट्रेनें चलने लगे चलने लगी है रादर, अब ये कि फैलेगा या कंटेनमेंट, इसको कितना कंटेन कर सकेंगे, ये चैलेंज होगा मेरे ख्याल से।
जी।
और ये देखना है कि ये फैले ना, अगर ये फैल गया तो सपोज़ गांव की तरफ फैल गए, अगर सपोज़ कोई दस पॉजिटिव केसेस है, वो अगर गांव में चले गए, वहाँ पे दस हज़ार लोग और हैं, तो अगर वहाँ पे फैल गया तो गांव-गांव में फैल गया तो इट बहुत एक डेंजरस सिचुएशन बन जाएगी। मैं तो मेरा एक्चुअली ये कंसर्न ये है। अब देखना पड़ेगा कि अब क्या how how the administration, इसको ये बहुत बड़ा चैलेंज उनके लिए, how to manage it.
जी। Ji uh, sir, social distance को काफ़ी मेंटेन करना पड़ेगा। आ, सर आ, सवाल मेरा आपसे है मनोज राजौरिया जी आपसे, बीजेपी ये कह रही है और केंद्र सरकार ने ये कहा है कि जो श्रमिक ट्रेनें हैं, श्रमिक स्पेशल ट्रेनें हैं, वो लेके जाया जाए, छात्रों को लेके जाया जाएगा उनके घर पे, कोटा कोटा से उनके घर लेके जा रहा है, मजदूरों को उनके घर लेके जा रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग का यहाँ पे कहीं ना कहीं उल्लंघन हो सकता है।
देखिए, निश्चित रूप से संभावना सभी चीज की रहती है और अंत में इस लड़ाई से जब भारत जीतेगा तो इसमें मुख्य रूप से योगदान भारत सरकार, राज्य सरकार के साथ में अगर सब जनता का योगदान नहीं होगा जब तक हम नहीं जीत सकते।
जी।
और मैं कह सकता हूँ कि देश में बहुत ज्यादा जिम्मेदार लोग हैं, निन्यानवे परसेंट लोग बहुत जिम्मेदारी से लॉकडाउन की पालना करने की कोशिश कर रहे हैं। एक दो परसेंट ऐसे लोग हैं, कुछ घटनाएं ऐसी आती है जो इसको बड़े लापरवाही से लेते हैं, लॉकडाउन के नियमों का अनदेखा करते हैं। वो एक दो परसेंट लोग ही खतरे की घंटी है। और इसमें मैं आपके माध्यम से, APNNews के माध्यम से पूरे देश की जनता से अपील करना चाहूंगा कि देखिए, सरकारों का अपना प्रबंधन है, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, वो आपको गाइडलाइन जारी करती है, आपके जो अफेक्टेड एरिया होता है उसमें कर्फ्यू लगा देती है। मैं सांसद होने के नाते मेरे संसदीय क्षेत्र के दौरे करके आया हूँ, तो मैंने ये देखा कि सरकार की गाइडलाइन के विपरीत भी लोग बिना पुलिस के दबाव के मानते नहीं है, घरों से बाहर बिना बात निकलते हैं, डिस्टेंसिंग की पालना नहीं करते हैं, भीड़ इकट्ठी कर लेते हैं, जो बार बार हाथ धोने की बात है उसकी पालना नहीं करते।
हम्म।
अगर मास्क लगाते हुए मैंने देखे तो ऐसे लोगों को भी देखा जो मास्क को झूठ मूठ ऐसे लगा रहे हैं जैसे हेलमेट को पुलिस वाले को देख के लगाते हैं।
जी।
ये बड़ा दुखद है। इसको जनता को समझना होगा कि मास्क लगाना इसी प्रकार से है जिस प्रकार से हेलमेट लगाना आपके जीवन को रक्षा करता है, इसी प्रकार से मास्क लगाना इस कोरोना वायरस से बचाव के लिए हेलमेट से भी ज्यादा जरूरी है।
जी जी लोगों को
इसी प्रकार से सोशल डिस्टेंसिंग एकमात्र ऐसा वेपन है, एक हथियार है जिससे आप इस लड़ाई को जीत सकते हो।
जी।
अनजाने में आपकी लापरवाही या आपके सामने किसी अन्य की लापरवाही आपके लिए भी, आपके परिवार के लिए भी और इस समाज के लिए, इस देश के लिए भी खतरा बन सकती है।
जी।
और मैं तो ये कहना चाहूंगा कि प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ मिलकर जिस प्रकार से एक बहुत अच्छा प्रदर्शन पिछले चालीस दिन में किया है, और अमेरिका जैसे विकसित देश में आज आप मौतों का आंकड़ा देखिए, संक्रमितों का आंकड़ा देखिए तो हम दंग रह जाते हैं।
जी।
उस वक्त जब हम भारत की तुलना करते हैं तो हमारे नेतृत्व को नमन करने को मन करता है कि प्रधानमंत्री जी ने किस प्रकार से टीम इंडिया के रूप में पूरे राज्य के मुख्यमंत्रियों को लेकर इस जनता को अपनी टीम का हिस्सा बनाकर एक जनता कर्फ्यू के माध्यम से जनता को आह्वान किया था और उस जनता कर्फ्यू के बाद में तीन महीनों से लॉकडाउन की पालना की लागू करवाया और आवश्यकता होने पर तीसरा लॉकडाउन किया।
जी। जी।
तो मैं सोचता हूँ कि जनता की तकलीफों को भी प्रधानमंत्री जी समझ रहे हैं, साथ में ही रोजगार की समस्याओं को भी समझ रहे हैं, श्रमिकों की समस्याओं को भी समझ रहे हैं और किस प्रकार से अर्थव्यवस्था भी आए, लेकिन अंतिम लड़ाई ये देश जीतेगा, भारत जीतेगा, तो इस देश की जनता की जागरूकता के बिना नहीं जीत सकता।
जी। जी हम्म जी, जनता को जागरूक होने की जरूरत है। आ, सवाल मेरा सर प्रोफेसर अरुण कुमार जी आपसे है। आ, सर, लोगों में डर है, क्वारंटीन होने का लोगों में डर है, लोग समझ नहीं रहे हैं, स्वास्थ्यकर्मियों के ऊपर पत्थरबाजी कर रहे हैं, जहां पे कुछ लोग पुष्प वर्षा करते हैं तो लोग पत्थरबाजी कर रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है लोगों को, कहाँ पे यहाँ पे कमी रह जा रही है सर कि लोगों को क्वारंटीन से डर लग रहा है?
देखिए, ऐसा है कि हमारे यहाँ क्योंकि हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही कमजोर है, तो लोगों को आस्था नहीं है कि सब चीज ठीक से होगी। उनको डर है कि क्वारंटीन में भी शायद उनका ट्रीटमेंट सही नहीं होगा, कहीं उनको, जैसे कि एम्स के डायरेक्टर ने कहा कि एक इससे भय पैदा हो गया है, जिससे कि एक मतलब स्टिग्मा लग गया है कि अगर किसी को ये, ये बीमारी हो गई है तो बहुत ही वो बुरी हालत में है। और जैसे कि जो कोमो साहब ने न्यूयॉर्क गवर्नर न्यूयॉर्क के जो गवर्नर हैं, उन्होंने कहा कि हमने जनता का विश्वास जीता तभी हम सक्सेसफुल हुए न्यूयॉर्क सिटी में, तो ये बहुत भड़क जाता, तो लोग नहीं तो अगर निकलने लगते, हमारी बात नहीं सुनते तो हम कामयाब नहीं होते। तो हमारे यहाँ वैसे ही पढ़ाई लिखाई की कमी है, समझ की कमी है, बहुत लोग तो बहुत रूढ़िवादी होते हैं, वो इसको मतलब एक दूसरे ही ढंग से ले लेते हैं। तो मेरा मानना है कि जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में अगर आस्था क्रिएट की जाए तो एडमिनिस्ट्रेशन जो कहेगा वो बात की जाएगी, अगर वो आस्था नहीं होगी तो फिर वो बात भी नहीं होगी। और जैसे कि जब लोग, जैसे आपने कहा कि डॉक्टर लोग जब मुआयना करने गए, पुलिस वाले जब गए तो उन पर पथराव वगैरह हुआ, क्योंकि लोगों को लगता है, बहुत ज्यादा डर है कि पता नहीं एडमिनिस्ट्रेशन क्या करेगा, उनको आस्था नहीं कि एडमिनिस्ट्रेशन जो कर रहा है वो सही कर रहा है या उनके हित की बात है।
जी जी जी
तो हमें विश्वास जीतना पड़ेगा अपनी जनता का कि जो सरकार कर रही है, जो लॉकडाउन इतना जरूरी है, लॉकडाउन से हमें समय मिलता है कि हम अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव कर लें, हम वेट कर पाए कि कोई मेडिसिन निकल आए या कोई हो सकता है कि कोई वैक्सीन निकल आए, तो हमें चार छह महीने का वेट करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल सर जी
तो इसलिए ये एक मतलब आस्था जगानी पड़ेगी, एक विश्वास जगाना पड़ेगा कि जो भी सरकार कर रही है वो आदमी के भले के लिए कर रही है और कोई किसी को विचित्र।
बिल्कुल सर, लोगों में विश्वास जगाना पड़ेगा। जी आ, सवाल सर मेरा अजय कौल जी आपसे है।
जी हाँ,
प्रोफेसर प्रोफेसर साहब, मैं अजय हूँ एपीएन से।
जी हाँ,
अभी जैसे कल गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है कि लॉकडाउन एक्सटेंड होगा बाय टू वीक्स एंड उसके साथ ही इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की भी छूट है, तो how do you see, आप कैसे देखते हैं, how do you see it?
जी हाँ, जी हाँ। देखिए, मेरा मानना है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा नहीं शुरू होगी, क्योंकि जो रेड जोन्स हैं वहाँ पे बड़े बड़े उद्योग हैं, वहाँ पे बड़े बड़े शहर हैं, वहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज सेक्टर की एक्टिविटी होती है, तो वो एक्टिविटी नहीं शुरू होगी तो पूरी चेन नहीं शुरू होगी। जैसे कि मारुति और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ने कहा कि हमें जो मतलब जो इनपुट भी चाहिए, हमें जो सेल्स भी चाहिए, नहीं तो हम बना के क्या करेंगे। तो ये जब पूरी चेन नहीं होगी तब तक ये बहुत ज्यादा उत्पादन शुरू भी नहीं होगा। पर ये जरूरी है कि जो बहुत सारी चीजें हैं जहाँ पे कि आम आदमी को रोजमर्रा की चीजें चाहिए, वो ग्रीन जोन में वो अगर शुरू होती है तो थोड़ी बहुत रियायत तो मिलेगी। लेकिन मेरा फिर भी मानना है कि अभी बिना टेस्टिंग के हम खोल रहे हैं, बिना वाइड स्प्रेड टेस्टिंग के, तो हमें डर ये है कि वो भड़क पड़ सकता है। और जो व्यक्ति जिसको पता ही नहीं कि उसको डिजीज है, वो चाहे जो भी प्रिकॉशन ले फिर भी वो कम पड़ेगा, क्योंकि उसको जो ज्यादा आइसोलेशन में रखना पड़ेगा अगर उसको ऑलरेडी है। तो इसलिए मेरा मानना है ये एक खतरा भी है हमारे लिए, कहीं दोबारा से जो फिर हमें लॉकडाउन ना इम्प्लीमेंट करना पड़े। जैसे कि कई एक्सपर्ट कह रहे हैं कि अगर चीजें भड़क पड़ी खासकर रूरल एरिया में तो दोबारा लॉकडाउन और दूसरा लॉकडाउन बहुत ही ज्यादा भयंकर हो सकता है, क्योंकि उस समय और ज्यादा सख्ताई बरतनी पड़ेगी, ज्यादा परेशानी का दौर आएगा। तो मेरा मानना है कि लॉकडाउन भी धीरे धीरे ही खोलना चाहिए फेजेस में, जिस तरह की हमारी टेस्टिंग बढ़े, तो टेस्टिंग बढ़ाना बहुत जरूरी है।
प्रोफेसर, अगर इकोनॉ इकोनॉमी की बात करें तो अभी तक आपको अगर कोई असेसमेंट है, कितना इकोनॉमिक लॉस हुआ होगा कंट्री को?
जी हाँ, देखिए इस समय सिवा एसेंशियल उत्पादन के बाकी और कोई उत्पादन हो नहीं रहा है। आपकी कुछ खाना पीना है, कुछ दवाएं हैं, कुछ साबुन है, कुछ तेल है, इन सब को छोड़ के बाकी सब बंद है। इसलिए आपको सड़कें खाली दिख रही हैं, बाजार खाली दिख रहे हैं, आपके दफ्तर खाली हैं। तो इसका मतलब है कि हमारा उत्पादन पच्चीस प्रतिशत से ज्यादा नहीं है। जो जनवरी में उत्पादन था उसका महज पच्चीस प्रतिशत या उससे भी कम चल रहा है। यानी कि इस समय हमारी rate of growth minus seventy five percent है और लॉकडाउन थोड़ा बहुत आपने ढील दे भी दिया तो दो तीन चार परसेंट और बढ़ जाएगा, तो माइनस सेवेंटी परसेंट पे इस समय चल रहा होगा उत्पादन। तो इस समय जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो बिल्कुल एक तरह से ध्वस्त हो चुकी है और इससे उभरने में बहुत समय लगेगा, कम से कम कई साल लग सकते हैं। पर अगर बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो तो एक साल तो कम से कम लगेगा ही। तो इस साल हमारा rate of growth minus thirty seven point five percent के आसपास रहेगा। तो क्योंकि अगर आप माइनस सेवेंटी परसेंट से उठना शुरू करेंगे, धीरे धीरे जीरो परसेंट की तरफ जाएंगे एक साल में, तो एवरेज में जो आपका उत्पादन का जो नुकसान है इस साल वो करीब सत्तर लाख करोड़ रुपए के करीब हो जाएगा। दो सौ लाख करोड़ रुपए की अर्थव्यवस्था थी पिछले साल, तो सत्तर लाख करोड़ का मतलब है कि आपका टैक्स कलेक्शन बहुत कम हो जाएगा। जितना पिछले साल टैक्स कलेक्शन था बत्तीस लाख करोड़ रुपए करीब, वो उसमें गिरावट आएगी और वो शायद दस बारह लाख करोड़ रुपए के आसपास ही रह जाएगा। तो सरकार के पास रिसोर्सेज की भी बहुत कमी रहेगी और दूसरी तरफ खर्चे बढ़ जाएंगे, क्योंकि आपको हेल्थ के खर्चे चाहिए, आपको जो खाने पीने की चीजें जो डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ेंगी गरीब आदमी में, और बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे बढ़ जाएंगे। तो खर्चे एक तरफ बढ़ेंगे और टैक्स रिसोर्सेज कम हो जाएंगे, तो बजट का डेफिसिट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। तो मेरा मानना है कि सरकार के पास रिसोर्सेज बहुत ही कम रहेंगे और बहुत ठोक बजा के सरकार को खर्च करना पड़ेगा, जिससे कि एक सर्वाइवल हो सके।
तो आपने बोला कि माइनस ग्रोथ हो जाएगी, लेकिन I am F ने अभी रिसेंटली बोला है कि India will India and in fact China rather will be on the positive side.
जी हाँ,
तो आप कैसे देखते हैं?
देखिए I am F ने किस आधार पे कहा है मैं कह नहीं सकता, पर मेरा मानना है कि अगर माइनस सेवेंटी परसेंट अभी चल रहा है तो साल में अगर दो परसेंट की ग्रोथ रेट चाहिए आपको और तुरंत जो आपका दो महीने बाद इकोनॉमी वापस पटरी पे आ जाती है तो आपको करीब पंद्रह अठारह परसेंट की रेट ऑफ ग्रोथ चाहिए होगी, तभी जाके ये जो लॉस अभी हुआ है दो महीने में उसको आप भरपाई कर पाएंगे। इतना रेट ऑफ ग्रोथ तो कभी हो ही नहीं सकता, किसी अर्थव्यवस्था में नहीं हुआ है।
Which looks impossible या हाँ
और अगर आप देखें तो पहले ही जनवरी में हमारी अर्थव्यवस्था स्लो डाउन कर रही थी, वो पांच परसेंट से नीचे आ गई थी और इतनी बड़ी संकट की घड़ी से हम निकल रहे हैं तो एकदम से अर्थव्यवस्था पंद्रह सोलह अठारह परसेंट से बढ़ने लगे, वो तो संभव ही नहीं है।
जी।
तो मुझे नहीं पता कि ये I am F ने किस आधार पे दो परसेंट कहा कि बढ़ सकता है, बाकी और भी कह रहे हैं, पर मेरा मानना है कि बहुत ज्यादा नेगेटिव होगा, माइनस टू थ्री परसेंट भी नहीं। ये तो अगर मतलब हम बहुत लकी रहे कि जब चार महीने में उभर पाए या छह महीने में उभर पाए, तब भी जो रियल ग्रोथ रेट आपकी दस बारह परसेंट नहीं हुई तो आपकी जीरो परसेंट या दो परसेंट रेट ऑफ ग्रोथ नहीं आएगी। तो इस समय जो हालात हैं उसमें नहीं लगता मुझे कि कहीं पॉजिटिव रेट ऑफ ग्रोथ के कोई आसार हैं।
सो, क्या हम मान के चले कि रिसेशन की तरफ बढ़ रहे हैं हम?
किसकी तरफ?
रिसेशन,
नहीं नहीं, डिप्रेशन, इसको तो हम डिप्रेशन,
recession recession recession.
Depression sir.
हाँ, पर ये तो ये तो डिप्रेशन होगा, रिसेशन भी नहीं होगा। रिसेशन का तो मतलब है कि दो क्वार्टर में आपकी negative rate of growth one और टू या थ्री परसेंट नेगेटिव रहे। मैं तो कह रहा हूं कि इस समय minus twenty minus thirty percent का रेट ऑफ ग्रोथ होने वाला है और इसमें क्योंकि कंज्यूमर कॉन्फिडेंस एकदम गिर गया है। इस समय आप अगर खोल भी देंगे तो आपके होटल्स हैं, रेस्टोरेंट हैं, एयरलाइंस हैं, आपकी जो कार सेल्स हैं, ये अभी पिकअप नहीं करने वाले हैं। अभी तो प्रोडक्शन भी नहीं पिकअप करेगा, डिमांड भी नहीं पिकअप करेगी, क्योंकि बहुत लोगों की नौकरी चली गई है, बहुत लोगों के पास पैसा नहीं है। इस समय सब डिससेव कर रहे हैं। अभी जो लोग मिडिल क्लास के लोग अभी ये कर रहे हैं, जिनके पास आमदनी अभी नहीं है, वो तो अपनी पुरानी सेविंग से पैसा निकाल रहे हैं। डिससेविंग हो रही है, डिससेविंग हो रही है और इन्वेस्टमेंट इस समय होगा नहीं, क्योंकि उत्पादन इतना गिर गया है कि इन्वेस्टमेंट अभी बढ़ने वाला नहीं है।
जी
तो ना इन्वेस्टमेंट तेज रहेगा, ना कंजम्पशन तेज रहेगा और एक्सपोर्ट मार्केट भी गिर जाएगा, क्योंकि बाहर विदेशों में भी यही स्थिति है, तो वहां पे इम्पोर्ट कम होगा तो हमारा एक्सपोर्ट पे असर होगा।
जी
तो कुल मिला के जितने भी इंजन है, इस समय कोई इंजन फायर नहीं करेगा अर्थव्यवस्था में। तो रेट ऑफ ग्रोथ तो मुझे लगता नहीं कि ये कई साल तक ये रिकवर करेगी, पर अगर बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हुए तो छह महीना तो कम से कम जरूर लगेगा ही।
जी
तो इसलिए minus ten minus twenty percent की रेट ऑफ ग्रोथ होने के बहुत ज्यादा आसार है।
जी आप देख रहे हैं स्पेशल एडिशन और देश में कोरोना वायरस का प्रकोप कम होने का नाम नहीं ले रहा है और पिछले एक हफ्ते में नौ हज़ार दो सौ अठहत्तर नए मामले सामने आ चुके हैं। सभी मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। डॉक्टर के के अग्रवाल पूर्व I M A अध्यक्ष हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। सवाल मेरा सर आपसे ये है कि अगर चिकित्सा प्रणाली की बात करी जाए, चिकित्सा व्यवस्था की बात की जाए, भारत काफी पीछे है अमेरिका और इटली के उसमें अगर हम स्थान में देखा जाए, पर भारत ने अमेरिका के हिसाब से काफी अच्छे तरीके से कोरोना को रोका है।
कि अगर हम देखें पूरे एशिया को कंपेयर करें तो एशिया में, यूरोप में और अमेरिका में बहुत फर्क है। पूरे एशिया के अंदर में जो मोर्टेलिटी रेट है वो यूरोप एंड अमेरिका के मुकाबले बहुत कम है।
जी।
इंडिया का mortality is point eight per million population. और अगर हम इंडिया को, पाकिस्तान को, श्रीलंका को और साथ में अगर हम नेपाल को साथ में लेके चले, पाकिस्तान को भी साथ में लेके चले, तो सबका जो मोर्टेलिटी है वो सेम है।
जी
तो समा और अदर मोर्टेलिटी रेट एशियंस में बहुत कम है, नंबर ऑफ केसेस भी बहुत कम है एशिया के अंदर में। एशियंस को कोरोना क्यों तंग नहीं कर रहा, उसको क्यों बचा रहा है, we don't know. याद रखिए मर्स और सार्स में भी इंडिया के अंदर में कभी भी कहर नहीं आया। So at the moment we have no answer. Of course we will say that early lockdown is the answer, but why in Pakistan, why in Bangladesh, why in Nepal and why in Sri Lanka it is not causing the same damage as damage has occurred in other countries.
Ji
Even in China, the mortality was two per million population. Even in Thailand and all the Asian countries, uh, Hong Kong doesn't have a case. Uh, Singapore के अंदर में केसेस एक पर्टिकुलर एरिया में है, बाकी जगह पे नहीं है। So at the moment we have no idea. So this is the right step कि अपने आप को डीलॉकिंग चालू करो। इस वक्त में हमने एक अभी हार्ट केयर की स्टडी करी है जिसमें ये पाया कि पूरे इंडिया में और हर जितने भी रेड जोन्स हैं सबकी डेंसिटी पर स्क्वायर किलोमीटर जो है वो मोर देन वन थाउजेंड है। अगर आपकी जो डेंसिटी पर स्क्वायर किलोमीटर कम है वहां केसेस बहुत कम है, एंड that proves. Even अगर हम चंडीगढ़ और पौंडीचेरी को लिखें वहां डेंसिटी ज्यादा है, लेकिन क्यों सोशल डिस्टेंसिंग है तो वहां नंबर ऑफ केसेस कम है। तो आज की डेट में social distancing is the only answer. क्योंकि हमारे यहाँ अर्ली लॉकडाउन हुआ तो शायद है इसलिए हमारे यहाँ पे इतने केसेस नहीं हुए। और अगर हम लॉकडाउन को पर्सनल सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करेंगे तो हमारे यहाँ पे हम अपनी कंट्री को बचा पाएंगे।
जी सर, शुरुआत से ही प्रधानमंत्री यही बोल रहे हैं कि कोरोना की चेन ब्रेक करनी है। क्या लॉकडाउन ही एक ऐसा उपाय है जिससे कोरोना की चेन ब्रेक होगी? लेकिन लॉकडाउन के बावजूद भी लगातार केसेस बढ़ रहे हैं। अगर हम पिछले चौबीस घंटे की ही बात कर ले तो दो हज़ार दो सौ तिरानवे केस तो पिछले चौबीस घंटे में ही सर आ गए हैं सामने।
सी, कुछ भी हो रहा है, केसेस तो बढ़ेंगे, केसेस डबलिंग होंगे, आठ दिन में नहीं होंगे, दस दिन में होंगे, बारह दिन में होंगे, पंद्रह दिन में होंगे। अगर आज पैंतीस हजार है वो सत्तर हजार पहुंचेंगे, आप उसको रोक नहीं सकते।
जी।
मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा। आज की डेट में the only answer is personal distancing. Lockdown जो काम करना था वो कर लिया, अब ये पर्सनल डिस्टेंसिंग तो मुझे करनी है ना। अगर मैं बाहर निकल के भी पर्सनल डिस्टेंसिंग रख सकता हूँ तो मैं इसके जो डबलिंग रेट है उसको स्लो कर सकता हूँ।
जी आ, सर आप हमारे साथ बने रहिए। सवाल मेरा अनुज अत्रे जी से है। सर, लगातार ऐसे कई राज्य हैं, महाराष्ट्र की बात कर लीजिए, गुजरात, दिल्ली, राजस्थान, कई ऐसे राज्य हैं जहां पर कोरोना के केस लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब समझ नहीं आ रहा है, या क्यों लोग लॉकडाउन का पालन नहीं कर पा रहे हैं, क्यों लॉकडाउन का उल्लंघन किया जा रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग के नाम की धज्जियां उड़ाई जा रही है।
देखिए, निश्चित तौर पे जहां जहां ये लोग इस प्रकार की गलतियां कर रहे हैं उसका खामियाजा लोगों को, जनता को ये समझना चाहिए कि उनकी की हुई गलती का खामियाजा उनको तो भुगतना ही पड़ेगा, साथ साथ उनके समाज को, उनके परिवार को और पूरे देश को उसका भुगतना है। लेकिन हमें सबको एक जो है एक एक ही उसके चाबुक से नहीं पूरी जनता को हाँकना चाहिए।
जी
आज मजबूरी ये है कि अभी आपके मैं आपको जिक्र करता हूँ कि अभी I am F की रिपोर्ट का जब हवाला दिया गया था तो आज यहाँ डब्ल्यू एच ओ और जो है वर्ल्ड बैंक और एक मैं इसकी I L O की रिपोर्ट का भी आपको हवाला देना चाहूंगा। वर्ल्ड बैंक ने क्या हवाला दिया है? वर्ल्ड बैंक ने ये किया है कि देश में हालात, हिंदुस्तान की बात की जाए तो जिस प्रकार से लेबर के साथ जितनी बुरी दशा में वो लोग रहने को मजबूर है, क्योंकि देखिए लेबर क्लास का जो तबका होता है उनके पास बहुत ज्यादा संसाधन नहीं होते हैं।
जी
वो अगर अपने गांव से कहीं किसी बड़े शहर में जाके नौकरी करते हैं तो उनकी प्रैक्टिकल हालात ये होती है कि एक एक कमरे में चार चार पांच पांच आठ आठ लोग रह रहे होते हैं और उनके पास वहां कोई फिजिकल डिस्टेंसिंग का कोई उनके पास ऑप्शन नहीं है, उनको उसी कमरे में साथ रहना है। तो इसीलिए ही अभी जो जिस हालात में लेबर रह रही है वो भी बहुत चिंताजनक है। और जब ये लेबर जिस प्रकार से अपना गांव जाना चाह रही है, अपने परिवार में जाना चाह रही है, क्योंकि उनको दिख नहीं रहा आगे कोई कुछ पीने की अभी कुछ हालात नहीं है, यहाँ उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं बचे हैं, उनको अपने स्वास्थ्य की भी चिंता हो रही है। तो सरकार को चाहिए था कि किसी भी प्रकार से रास्ता निकाल करके इनको भेजा जाए। ये उनका मौलिक अधिकार भी है और समाज के हिसाब से हितकारी भी है कि वो अपने गाँव में अपने परिवार के साथ जाएंगे तो कहीं ना कहीं ये जो खतरा है, जो एक कमरे में छह छह आदमी एक साथ रह रहे हैं और एक ही उसमें रह रहे हैं, वो कहाँ से डिस्टेंस मेंटेन कर पाएंगे? वो तो कर ही नहीं सकते हैं चाह कर।
जी
उनका कहाँ उस, उसमें किसका हम दोष देना चाहेंगे? हमें ये भी देखना पड़ेगा कहाँ कहाँ वास्तविकता के आधार पर हमारे को मजबूरियां, समस्याएं आ रही है। और देखिए अभी अभी हमारे जो बात हो रही थी, एक अर्थशास्त्री साहब बात कर रहे थे कि हमारी इकोनॉमी और ये हेल्थ इमरजेंसी निश्चित तौर पर देश पर आ गई है, लेकिन मैं ये कहूंगा कि हेल्थ इमरजेंसी तो अभी जब से कोरोना का जो पेंडेमिक आया है उसके बाद से, लेकिन इकोनॉमी इमरजेंसी तो देश में छह महीने पहले से लग गई थी। हम लोगों को रिसेशन की अभी कौल साहब ने बात की तो रिसेशन तो कब से चल रहा था। रिसेशन तो जब से ये जो है एन डी ए की पार्ट टू सरकार बनी है पिछले साल से मई से, तब से ही लगातार रिसेशन हो गया था। कि आपको याद होगा आपके ही चैनल में कितनी बार प्रोग्राम दिखाए गए हैं कि किस प्रकार से ऑटोमोबाइल सेक्टर में तीस परसेंट की गिरावट तो ऑटोमोबाइल सेक्टर में छह महीने पहले ही आ गई थी।
जी
लोगों की नौकरियां भी जा चुकी थी और उनको कितना तमाम ऑटोमोबाइल सेक्टर के सब सब इंडस्ट्रीज को अपनी प्रोडक्शन बंद करनी पड़ी थी क्योंकि उनकी गाड़ियां बिक नहीं रही थी, क्योंकि गाड़ियां इसलिए नहीं बिक रही थी कि लोगों की जो आर्थिक माली हालत है वो बिगड़ चुकी थी।
जी
तो आज उसका तो ये तो एक आगे उसका एक्सटेंशन पार्ट है कि अब हम कह सकते हैं कि इसलिए बिगड़ गई कि कोरोना आ गया, ऐसा नहीं है।
जी
कोरोना आने से तो ठीक है, निश्चित तौर पर सब कुछ रुक गया है, लेकिन आर्थिक स्थिति हमारी पहले से ही विकट हो चुकी थी। और देखिए अभी अगर हम बात करें कि देश में लेबर, अगर जो वर्ल्ड बैंक ने एक चेताया है हमारी सरकार को, भारत सरकार को, कि अगर हम लेबर के तबके की तरफ ध्यान नहीं देंगे, जो खासतौर से असंगठित जो क्षेत्र के जो जो, जो मजदूर आते हैं, जो कि इस देश में, हमारे देश में नब्बे परसेंट से ज्यादा मजदूर में अगर कोई है, मजदूरी वर्ग में है, तो असंगठित क्षेत्र में है, और उन लोगों को अगर हम लोगों ने ठीक से नहीं ध्यान दिया गया तो हालात ये है कि जब वो गाँव किसी भी हालात में, चाहे आज जाए, महीने भर बाद जाए, पंद्रह दिन बाद जाए, चाहे जब भी सरकार उनको भेजेगी, क्या वो वापस आएंगे?
हम्म जी जी
क्योंकि जिस बुरी दशा में वो यहाँ रहे हैं, जितनी भयावह स्थिति में वो यहाँ रहे हैं, वो वापस आने वाले नहीं है। और उनके ना आने से खामियाजा किसको भुगतना पड़ेगा? जब ये लॉकडाउन खुल जाएगा, जब हम कहेंगे कि सरकार कहेगी कि अब आप अपनी प्रोडक्शन इंडस्ट्रीज को कहेंगे जो वो आप चालू कीजिए, जब आप व्यापारियों को कहेंगे कि आप अपना व्यापार कीजिए, जब हम और सब क्षेत्र में लोगों को कहेंगे कि अब आप जो रियल एस्टेट में कहेंगे कि आप कंस्ट्रक्शन चालू कीजिए, तो कहाँ से लेबर आएगी?
हम्म हम्म जी
लेबर आएगी नहीं। जो थोड़ी लेबर होगी वो उसको जो है कहीं ना कहीं उनको ज्यादा दाम देकर के काम करवाना पड़ेगा, सब चीजों की महंगाई बढ़ेगी। आज टूरिज्म सेक्टर तो पूरी तरह से ठप हो गया है, बेरोजगार हो गए हैं।
जी
आज राशन की बात हो रही है तो आज हमारे देश में केवल तेईस हजार तेईस करोड़, माफ कीजिएगा, तेईस करोड़ जनता ऐसी है कि जिनके पास राशन कार्ड है, और उन तेईस करोड़ में लोगों को भी जो है अनाज नहीं सरकार हमारी दे पा रही है, उनको भोजन नहीं दे पा रही है, तो वो लोग हैं जो रजिस्टर्ड है।
जी
जबकि हमारी सरकार के समय में यही तेईस करोड़ से बहुत अधिक संख्या में लोगों के पास राशन कार्ड थे।
जी
हम लोग दे रहे थे राशन कार्ड, इसलिए दे रहे थे कि कभी कोई आवश्यकता हो तो इस प्रकार से उन लोगों को दिया जा सकता था। लेकिन आज जो लोग गिनती में नहीं है, जिनके पास कार्ड नहीं है, उनको तो किसी गिनती में लिया ही नहीं जा रहा है, उनको तो उनके हालात पर छोड़ दिया गया है।
जी हम्म
जिन लोगों के पास राशन कार्ड है, तेईस करोड़ लोगों को भी अनाज पूरे देश में नहीं दिया जा रहा है, चाहे कितने भी बड़े बड़े दावे करिए।
जी अर्थव्यवस्था की बात हम कर रहे हैं। अजय कौल जी को प्रोफेसर अरुण कुमार जी से भी एक सवाल पूछना है अर्थव्यवस्था को लेकर।
डॉक्टर डॉक्टर रजौरिया जी, नहीं पहले डॉक्टर रजौरिया डॉक्टर रजौरिया हैं क्या?
हाँ जी।
हाँ, मैं हूँ।
अच्छा, अत्रे जी जो कह रहे हैं कि लेबर वगैरह का ध्यान रखना चाहिए, तो क्या सरकार ध्यान रख रही है, क्या पूरा अटेंशन दे पा रही है कि जो अत्रे साहब सवाल उठा रहे हैं?
निश्चित रूप से जो भारत सरकार ने गाइडलाइन जारी की थी उसमें इन सब चीजों का राज्य सरकारों को गाइडलाइन जारी की गई है और मैंने खुद ने दो डिस्ट्रिक्ट जिला कलेक्टर्स के और एस पी और और संबंधित अधिकारियों की बैठक ली है कि जो गाइडलाइन है उसमें स्पष्ट ये निर्देश दिए गए हैं कि किस तरीके से जब इनको लाया जाएगा तो क्वारंटाइन किया जाएगा और किस तरीके से इनको सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में लाया जाएगा। चौदह दिन तक क्वारंटाइन की पूरी व्यवस्था करने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की होगी कि होम आइसोलेशन पे रखा जाता है या इंस्टीट्यूशनल आइसोलेशन पे रखा जाता है।
होम आइसोलेशन या इंस्टीट्यूशन आइसोलेशन पे रखा जाता है, किस तरीके से रखा जाता है, ये जिम्मेदारी राज्य सरकार की होगी। और जिस हिसाब से मुझे तैयारियां लग रही है, ऐसा प्रतीत होता है।
नहीं, अत्रे जी कह अत्रे जी कह रहे थे कि उनको पहले ही अपने गांव वाँव को भेजना चाहिए था, बहुत देर कर दी।
नहीं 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 जी, ऐसा नहीं है। मैंने खुद ने अपने संसदीय क्षेत्र में इसकी समीक्षा बैठक ली है और उसमें जो गाइडलाइन है उसमें यह है कि जो ही रेलवे के माध्यम से या बसों के माध्यम से जब ये लोग आएंगे, आने से पहले जिस राज्य से आएंगे वहां पर इनकी स्क्रीनिंग की जाएगी और जो भी सस्पेक्टेड केसेज अगर वहीं पे मिलते हैं जिनमें कोई भी साइन सिम्टम्स ऐसे मिलते हैं कि जो कोरोना के तरफ जाते हैं, तो
नहीं नहीं, मैं मैं कह रहा हूँ अत्रे जी कह रहे हैं देर हो गई, उनको पहले ही भेजना चाहिए था।
देखिए, देर होने की जहां तक बात है तो फिर लॉकडाउन का मतलब क्या रह जाता है। और मैं सोचता हूं कि जो जो हमारे प्रवासी लोग जिस राज्य में थे सभी लोगों ने सर...
अभी भी तो भेज रहे हैं लॉकडाउन में।
नहीं, अभी भेज रहे हैं, लेकिन वहां पे पहले भी व्यवस्था की गई थी। अब इस तरीके से आप कह सकते हैं कि लॉकडाउन बाद में लागू किया या पहले किया या ऐसा क्यों किया, ये एक नेगेटिव अप्रोच है। जो जो लोगों की समस्याएं हैं, जो परिस्थितियां
नहीं नहीं, मैं जो कह रहा हूँ कि जैसे अत्रे जी कह रहे हैं कि लॉकडाउन में अभी भी भेज रहे हैं, ये पहले क्यों नहीं भेजे गए? I think Atre.
जी पहले राज्यों की मांगे नहीं थी, पहले राज्य मांग नहीं कर रहे थे, पहले राज्य इसके लिए तैयार नहीं थे, उनके पास संसाधन नहीं थे, उनके पास व्यवस्थाएं नहीं थी। भारत सरकार लगातार राज्यों से कह रही थी कि आप अपना सिस्टम बना के दीजिए कि किस तरीके से इन लोगों का आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, किस तरीके से इन लोगों को आप वहां देखभाल करेंगे, किस तरीके से इन लोगों का आप लेके आएंगे। ऐसी कोई जिम्मेदारी व्यवस्था कई राज्य सरकारों के पास नहीं थी। और जिस प्रकार से जो जो राज्य सरकारें, जैसे कि राजस्थान की सरकार ने जो ही भारत सरकार को दिया तो उनको अनुमति दी गई।
हम्म जी, तो सर आप ये
अच्छा, प्रोफेसर प्रोफेसर अरुण कुमार जी से मैं पूछना चाहता हूँ। प्रोफेसर साहब,
जी हाँ, जी हाँ, हाँ बताएं।
इस सर ये बात हो रही है कि स्टिमुलस गवर्नमेंट को देना चाहिए, एक स्टिमुलस पैकेज
जी सर पूछिए।
जी हाँ,
आना चाहिए, और आप कैसे देखते हैं इसको, एक नेसेसरी है क्या?
देखिए ऐसा है कि स्टिमुलस के लिए इस समय संसाधन नहीं होंगे और क्योंकि अर्थव्यवस्था अभी प्रोड्यूस नहीं कर रहे, बिजनेसेस शट हैं, तो अगर आप स्टिमुलस देंगे भी तो अर्थव्यवस्था दोबारा पटरी पे नहीं आएगी। इसलिए अभी आपकी जो फिस्कल स्पेस है बहुत कम है। जैसे मैं कह रहा था कि अगर आपका बीस लाख करोड़ रुपए से टैक्स कलेक्शन कम हो जाएगा तो आपके पास सिर्फ जो सर्वाइवल पैकेज है उसी के लिए पर्याप्त साधन रहेंगे। और अगर आप अपना फिस्कल स्पेस अभी खर्च कर देंगे, आप कोई जो टैक्स कट कर देंगे या आप कोई जो एक्स्ट्रा जो है वो पैसा दे देंगे, तो फिर बाद में आपके पास स्टिमुलस देने के लिए कुछ पैसा नहीं बचेगा। तो बड़ी ग्रेडेड पॉलिसी की जरूरत है कि जब बिजनेसेस दोबारा स्टार्ट होने लगे उस समय उनको कुछ मदद की जाए। अगर अभी से आप जो पैसा दे देंगे तो उस समय आपके पास ज्यादा फिस्कल पैसे जब स्पेस बचेगी नहीं और पैसे देने के लिए। और जैसे कि आर बी आई ने किया कि इंटरेस्ट रेट काट दिया, पर जब उत्पादन ही नहीं हो रहा तो इन्वेस्टमेंट नहीं होगा, तो इंटरेस्ट रेट कट करने से भी कोई फायदा नहीं है। आपने मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ा दी, सी आर आर कट कर दिया तो सी आर आर से लिक्विडिटी बढ़ गई, लेकिन जब बैंकों के पास कोई लोन की डिमांड नहीं है तो बैंक अपना जो अतिरिक्त पैसा है वो आर बी आई में डिपॉजिट कर रहे हैं। तो आर बी आई कह रही है कि सात लाख करोड़ रुपया बैंक हमारे उसमें डिपॉजिट कर रहे हैं, तो उन्होंने रिवर्स रिपो रेट और भी कम कर दिया, फिर भी नहीं पैसा, क्योंकि डिमांड नहीं है।
तो जब लोन की डिमांड होती है, जब उत्पादन होता है, जब आप जो इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो ना तो उत्पादन इस समय बढ़ रहा है, ना ही इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, तो इसलिए लोन की डिमांड नहीं है। तो मेरा मानना है कि अभी आप एक सर्वाइवल पैकेज दीजिए जिससे कि लॉकडाउन कामयाब हो पाए। लॉकडाउन में कमजोरी ये रही कि हमने काफी पर्याप्त मात्रा में टेस्टिंग नहीं की। अगर हम टेस्टिंग करते होते तो हमें पता होता था कि कितना भड़क रहा है, कहाँ भड़क रहा है, और अगर हम लोगों को खाने पीने की वस्तुएं जहां वो हैं वहीं पे मुहैया करा देते तो इसलिए उनको पलायन करने की जरूरत नहीं पड़ती। उनका जो डर है कि हम भूखे मर जाएंगे वो डर नहीं होता। तो इसलिए मेरा मानना है कि लॉकडाउन थोड़े से जो कमजोरी रह गई, अगर वो कमजोरी नहीं होती तो पलायन भी इतना नहीं होता, पलायन होता भी तो उसको आप टेस्टिंग करके आप जो लोगों को वापस भेज सकते थे। तो इसलिए मेरा मानना है कि अभी स्थिति ऐसी है जिसमें कि सिर्फ सर्वाइवल पैकेज हो सकता है, अभी कोई स्टिमुलस की बात नहीं हो सकती है इस समय।
जी
तो आपको लगता है जो फिगर्स दिए जा रहे हैं कोरोना केसेस के, it is not the true reflection, क्योंकि टेस्टिंग नहीं हो रही?
जी हाँ, मेरा मानना जी हाँ मेरा मानना है कि पूरी टेस्टिंग नहीं है तो अभी जो हमें पता ही नहीं कि कितना वो फैल चुका है, कहाँ तक फैला है। और जैसे जैसे टेस्टिंग बढ़ती है, ये बाकी देशों में भी देखा गया, अमेरिका में और इंग्लैंड में, कि जैसे जैसे टेस्टिंग बढ़ी तो हमें पता लगा कि वो केसेस ज्यादा हो गए थे। तो हमारे यहाँ भी वही स्थिति है, क्योंकि हमारे यहाँ तो बहुत कम टेस्टिंग हो रही है। तो अगर हमारा लक अच्छा हुआ कि गर्मी की वजह से कम है या कोई और जो जेनेटिक वजह से कम है, तो वो हमारा लक अच्छा है। पर अभी हमें पूरी टेस्टिंग नहीं होने से पता ही नहीं है। और मैंने तो कुछ केसेस में सुना है कि जहाँ लोगों को बुखार वगैरह हुआ, खांसी जुकाम वगैरह हुआ, तो लोगों ने कहा बस सेल्फ क्वारंटीन कर लीजिए, अभी टेस्ट अभी नहीं हो सकता है, या टेस्ट कराने के लिए अभी जो साधन नहीं है। तो इसलिए मेरा मानना है कि अभी हमारी टेस्टिंग की कैपेसिटी बहुत कम है, इसलिए पूरी तरह से पता नहीं है। पर यह बात जरूर है कि इतने सारे लोग हॉस्पिटल में नहीं आ रहे हैं जिनके पास खांसी है या ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, तो उससे लगता है कि शायद इतना नहीं फैला है, तो वो एक पॉजिटिव चीज है हमारे लिए।
जी।
Doctor Agarwal, doctor Agarwal,
Yes yes yes.
मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, जैसे अभी लॉकडाउन में जो अभी मूवमेंट करा कराने दी है लोग, जैसे माइग्रेंट लेबरर्स का या स्टूडेंट्स का वगैरह वगैरह का, तो आपको क्या लगता है कि, मुझे लगता है कि इसमें चैलेंज है कि because हो सकता है इससे ज़्यादा फैले, आपको क्या लगता है?
No no ये देखिए देखिए मैंने पहले भी कहा था कि हमारी एक हार्ट केयर फाउंडेशन की स्टडी है, उसमें हमने इवेल्युएट किया है डेंसिटी पर किलोमीटर पॉपुलेशन, एक किलोमीटर में कितने लोग हैं और नंबर ऑफ केसेस कितने हुए हैं। When the density is less than one thousand, number of cases are very low. When the density is more than one thousand, number of cases are multiple. Therefore, आपको उन हॉटस्पॉट्स के अंदर में जहां पर लोग हैं उन माइग्रेंट्स को आपको अलाउ करना ही होगा, डीकंजेस्ट करना ही पड़ेगा। अगर एक एक कमरे में, एक एक बिल्डिंग में सौ सौ लोग रहेंगे तो आप कोरोना से लड़ नहीं सकते।
Number one. Number दो है, ये जो लोग बाहर जाएंगे तो अल्टीमेटली इंडस्ट्री भी इनके साथ साथ जाएगी। मेरे को लगता है कि जो नया चेंज आएगा वो है industry will move in U P and Bihar, जहाँ से सारे लोग आते हैं, इनको आने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर आप इंडस्ट्री मूव नहीं करोगे, किसी भी इंडस्ट्री के अंदर में आप एन सी आर रीजन में आप सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं कर सकते, और अगर आपको सोशल डिस्टेंसिंग मैनेज इंडस्ट्री को ऐसे इलाके में जहां ये सारे लोग हैं वहां जाना होगा।
जी
That's the way I look at it.
Ji sir, lockdown three point zero शुरू हो गया है। जब लॉकडाउन टू पॉइंट ज़ीरो शुरू खत्म होने वाला था, लोगों को ये उम्मीद थी कि लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, उसके बाद आम जनजीवन की जो चीजें चल रही है वो दोबारा वापस अपनी पटरी पर लौट आएगी, लेकिन थ्री पॉइंट ज़ीरो शुरू हो गया है। अब क्या लगता है चौदह दिन बाद दोबारा अब लॉकडाउन फोर की हम आपको उम्मीद है?
मेरी बात कर रहे हैं आप?
हाँ जी सर।
नहीं, लॉकडाउन तो अभी किसने बोला है कि लॉकडाउन चल रहा है? रिस्ट्रिक्शन तो हट गई है काफी सारे, एक तरीके से डी लॉकिंग चालू हो गया, डी लॉकिंग धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। आज उन्होंने red, yellow, red, green and orange zone में रिस्ट्रिक्शन हटा दिए थोड़े थोड़े करके ना, अब ये थोड़े थोड़े हटते जाएंगे।
जी।
अगर आप प्रिकॉशंस नहीं लोगे आप वापस रेड में आ जाओगे। So I think it is not a it is not a lockdown, it is a de-locking has started. People must remember it is not the same lockdown.
Ji
Now you can move, now you can move restrictions, थोड़ी लिबर्टी आ गई है आपके पास में। सो I think ये जो डी लॉकिंग है, अब आज की डेट में मेरी ड्यूटी है, मेरा पड़ोसी अगर बदतमीजी कर रहा है तो उसको रोकना मेरा काम है, क्योंकि उसके कारण से मैं रेड जोन में आ जाऊंगा।
जी हम्म जी
अब एक आदमी को दूसरे को चेक करना है कि भाई मेरे को रेड जोन में नहीं रहना, मेरी कॉलोनी के अंदर में कोई भी सोशल डिस्टेंसिंग को तोड़ेगा नहीं।
जी लेकिन सर जिस तरीके से आप बोल रहे हैं कि ये लॉकडाउन नहीं है, लॉकडाउन को खोलने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, ऐसा भी तो हो सकता है कि अगर लोग सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन करेंगे, जो ग्रीन जोन है उनको ऑरेंज में आने में और जो ऑरेंज जोन है उनको रेड में आने में टाइम नहीं लगेगा फिर?
कोई बात नहीं, अगर वो रेड में जाएंगे तो सफर करेंगे। अब तो ये है ना, जो आपकी एक आदमी कॉलोनी वाले दूसरे को देखेंगे ना कि मुझे रेड में नहीं जाना, घर से निकल के अगर आप रेड में जाने दोगे तो सफर करोगे। तो now it is the duty. अब जैसे मेरा ऑफिस है, मेरे ऑफिस के अंदर में मान लो मेरा घर है और फर्स्ट फ्लोर में कोई ऑफिस है और वहां सोशल डिस्टेंसिंग मैनेज नहीं हो रही तो मैं ऑब्जेक्शन उठाऊंगा ना।
जी जी
So objection has to be picked up by the neighbour, not by the police. थोड़ी घर में घुसेगी आपकी।
जी सर, सवाल मेरा अनुज अत्रे जी आपसे है, क्या राज्य सरकारों को भी कुछ कदम उठाने चाहिए ताकि लोगों को ये लॉकडाउन है जो उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का लोग उल्लंघन ना करें, जो ऑरेंज जोन है वो रेड में ना जा पाए?
देखिए, निश्चित तौर पर राज्य सरकारों के ऊपर बहुत अहम जिम्मेदारी है इस चीज को जो एक सोशल डिस्टेंसिंग, फिजिकल डिस्टेंसिंग का जो एक पालन कराने का कड़ाई तो जनता के ऊपर तो है ही है, लेकिन इसको शासन और प्रशासन और जिला प्रशासन के रूप में जो है कहीं ना कहीं राज्य सरकारों की बहुत अहम जिम्मेदारी है। और मुझे लगता है कि जिस प्रकार से आज पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने बताया है कि हमने बहुत पंजाब में देखी कितनी कड़ाई से इसका पालन हो रहा है, जिस प्रकार से अभी राजस्थान में कितनी कड़ाई से पालन हो रहा है, आप छत्तीसगढ़ में देखिए कितनी कड़ाई से पालन हो रहा है। तो हम चाहते हैं कि लोगों को और राज्य सरकारों को भी लेना चाहिए, क्योंकि सरकारें कर रही हैं काम। लेकिन अब एक चिंता का विषय ये आ गया कि क्योंकि तीन स्टेजेस में इसको जो है लॉकडाउन को उन्होंने कर दिया है, रेड, ऑरेंज और ग्रीन में डाल दिया है। तो रेड में तो ठीक है, निश्चित तौर पे जो कड़ाई थी वो चल रही है सबकी, लेकिन अभी क्या है कि अब चालीस दिन के करीब होने जा रहे हैं लोगों को अंदर लॉकडाउन में बंद रहते हुए।
जी
अब लोगों का सब्र का बांध भी टूटता जा रहा है।
जी
सब जगह आप डंडे से नहीं काम कर सकते, कहीं ना कहीं जनता को उनके हितों का भी ख्याल करना पड़ेगा। एक कहीं प्रैक्टिकल एक प्रॉब्लम जो आ रही है कि जनता एक कमरे के उसमें घर में या दो कमरे के घर में या किसी में भी जो है वो पूरी तरह से नजरबंद होकर के रुके हुए हैं, अब वो किसी तरह से बाहर आना चाह रहे हैं।
हम्म
तो हमें फेज बाई फेज जो रेड जोन भी है उसमें थोड़ा सा समय देना चाहिए कि थोड़ा सा उनको रिलैक्सेशन करते हुए कि कुछ स्पेस वाइज उनको बाहर निकलने की परमिशन होनी चाहिए।
जी जी सर, रिलैक्सेशन तो दिया है।
और इतना
जी सर, सवाल मेरा मनोज रजौरी जी आपसे है, टेस्टिंग को सर बढ़ाना है क्योंकि लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं, जैसे टेस्टिंग होती रहेगी वैसे मामले भी बाहर निकल के सामने आते रहेंगे। सरकार क्या कर रही है कि जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग हो?
निश्चित रूप से टेस्टिंग बढ़ाना एक बहुत सशक्त माध्यम है इस कोरोना से जीतने के लिए, और भारत सरकार इसके लिए लगातार प्रयत्न कर रही है कि टेस्टिंग किट्स का जो रैपिड टेस्ट है वो किट्स भारत में भी बनने लगे, और उम्मीद करते हैं कि जिस तरीके से भारत सरकार इसमें तेजी से अपनी सहयोगी संस्थाओं के द्वारा काम कर रही है तो जल्दी ऐसी उम्मीद है कि ये टेस्टिंग किट्स हमारे भारत में बनने लगेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट होंगे।
जी।
साथ में ही जो टेस्ट की दर थी, आप पिछले चालीस दिन में देखें कि तेजी से आगे बढ़ रही है और आने वाले समय में हम उम्मीद करते हैं। लेकिन पुनः मैं एक चीज जो शुरू में मैंने कही थी वही कहूँगी, सामाजिक जिम्मेदारी, और जो अभी डॉक्टर अग्रवाल जी ने कहा था कि समाज में हमको अपने समाज की, अपने घर की सबसे पहले, फिर अपनी कॉलोनी और सोसाइटी की, फिर अपने गांव की, मोहल्ले की और अपने शहर की और अपने समाज की लीडरशिप हमको करनी पड़ेगी। जो इस वक्त समाज, जो व्यक्ति गैर जिम्मेदारी रवैया अपनाएगा, उस जगह निश्चित रूप से वो एरिया रेड जोन में होगा, और रेड जोन में होगा तो मैं कोई आश्चर्य नहीं है कि वहां सख्ती से लॉकडाउन की पालना भी और भी की गई। तो एक आदमी की गलती पूरी सोसाइटी, पूरा गांव, पूरा समाज, पूरा शहर भुगत सकता है और पूरा देश भुगत सकता है।
जी जी
इसलिए आज उसी प्रकार से एक दूसरे को साथ मिलकर जिम्मेदारी की आवश्यकता है। और मैं सोचता हूं कि पुलिस प्रशासन के द्वारा एक सीमित दायरे में ही लॉकडाउन को पालना की जा सकती है।
जी।
जनता की जागरूकता ही इसमें एकमात्र उपाय है और इस जनता को जागरूक करना हम सबका एक संयुक्त प्रयास होना चाहिए।
जी।
हमको किसी भी भेदभाव से, किसी जाति से, किसी धर्म से, किसी पार्टी से, किसी राज्य से, किसी गांव से, किसी शहर से ऊपर उठकर भारतवासी होकर एक ही मांग करनी चाहिए।
जी
और बच्चे बच्चे के जबान पर ये होना चाहिए कि अगर कोई पिता लॉकडाउन खोले तो उसके बच्चे उसको टोक दे, अगर कोई पिता सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं करे तो बच्चे तो टोक दे।
जी, ज्यादा से ज्यादा जागरूकता की जरूरत है सर यहाँ पर।
ऐसी शर्मिंदगी की स्थिति पैदा कर दे
आ, सवाल मेरा, आखिरी सवाल सर मेरा प्रोफेसर अरुण कुमार जी आपसे है,
निश्चित रूप से।
जी हाँ,
जागरूकता कैसे लाई जाए लोगों के अंदर सर? लोग लॉकडाउन का उल्लंघन करते हैं, लॉकडाउन वन और टू में भी हमने देखा आ, पत्थर फेंके जा रहे हैं और यहाँ पे पुलिस पर पथराव किया जाता है, अलग अलग राज्य से लोग पलायन कर रहे हैं। लोगों को कैसे जागरूक किया जाएगा कि सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके रखें, खुद को बचा के रखें इस चीजों से?
देखिए, मेरा मानना है कि हम सोशल डिस्टेंस का टर्म ना इस्तेमाल करके फिजिकल डिस्टेंस का टर्म इस्तेमाल करें।
जी
सोशल डिस्टेंसिंग में तो बहुत ज्यादा भेदभाव भी बहुत आ जाता है, इसे फिजिकल डिस्टेंसिंग का टर्म इस्तेमाल करें। दूसरी बात यह है कि जब जो हमारे प्रशासन में लोगों की आस्था होगी तो प्रशासन की बात मानी जाएगी। हमारे यहाँ क्या है, गरीब आदमी को बहुत ज्यादा प्रशासन में आस्था नहीं है, तो ये कैसे एस्टेब्लिश हो? जैसे मैंने पहले कहा कि कोमो साहब जो गवर्नर हैं न्यूयॉर्क स्टेट के, उन्होंने कल परसों ओपनली कहा कि अगर लोगों की आस्था हमारे में नहीं होगी तो जो अब हम कहेंगे उसको मानेंगे नहीं, वो बाहर निकलेंगे ही निकलेंगे। तीसरी बात यह है कि अगर आदमी को ये, ये आश्वासन है कि उसको जहां वो है उसको खाने पीने की और जो बाकी जो जरूरत की चीजें मुहैया होंगी तो वो निकलेगा नहीं, और वो जो उसका जो आस्था जो बेहतर होगी, उसको ये होगा कि टेस्टिंग काफी है, मेडिकल फैसिलिटीज काफी है, तो उसको एक आश्वासन होगा।
जी
अगर ये सारे आश्वासन नहीं होंगे तो वो विश्वास नहीं करेगा, विश्वास नहीं करेगा तो फिर कुछ गलत काम भी हो जाएंगे।
जी
तो मेरा मानना है कि हमें जो शासन की तरफ से बहुत नरमी से इसको जो देखना चाहिए कि जो हमारी जनता है वो किस प्रकार से इसको ले रही है, उसको कैसे हम समझाएं, किस प्रकार से उसका कोऑपरेशन हम लें।
जी
हमें इस समय कोऑपरेशन की बात करनी चाहिए, ना कि सख्ताई की बात करनी चाहिए।
जी
कोऑपरेशन से जितना जो फायदा होगा उतना सख्ताई से फायदा नहीं होगा। सख्ताई में आप कुछ लोगों को डील कर लेंगे पर वो सारी जनता से आप उससे नहीं डील कर सकते हैं।
जी, तो कॉपरेशन बना के यहाँ पे चलना होगा। सभी मेहमानों का आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो मजदूरों के लिए श्रमिक ट्रेन अलॉट कर दी गई है यहाँ पे रेल मंत्रालय और केंद्र सरकार की तरफ से, और ये भी कहा गया है कि सोशल डिस्टेंसिंग का यहाँ पे पालन करना है, लोगों को उल्लंघन नहीं करना है, वरना रेड जोन पहुंचने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और स्पेशल एडिशन में बस इतना ही, आप सब बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।